तो गाइस दोबारा से मैं और मेरी फ्रेंड आ गए हैं एक ब्रांड न्यू मैप के साथ और guys finally face to face challenge start हो गया है। बहुत मज़ा आने वाला है। आज मैं इस नुब को बहुत धोने वाली हूँ गाइस। तो फाइनली आपकी री फर्स्ट है और बहुत मारूंगी मैं और ट्रैक काफ़ी अच्छा है हमारा रेस का। और गाइस क्या कमाल की गाड़ी आई है मेरे पास और अभी नुब मेरे बिल्कुल पीछे पीछे है। तो हम दोनों साथ साथ चल रहे हैं ऑलमोस्ट, क्योंकि उसको लग रहा है कि ये बहुत आसान होने वाला है, लेकिन अभी मैं उसके लिए बहुत मुश्किल करने वाली हूँ। और फाइनली मेरे पास एक ख़तरनाक ट्रक आ गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और सारी गाड़ियाँ मेरे पास शायद येलो आने वाली है और यहाँ पर नुब भी आ गई है मेरे पीछे पीछे। और गाइस फाइनली कितना अच्छा रैंप है। रैंप का जो कलर है ना वो भी मुझे येलो ही है और मेरे जो ट्रक है उसका कलर भी येलो ही है। तो अभी हम करने जा रहे हैं अपनी गाड़ी को चेंज फटाफट से। और गाइस ये मगरमच्छ स्टाइल वाला ट्रक आ गया है। अब इस मगरमच्छ से मैं उसको खा जाऊंगी क्योंकि नुब अभी वहीं पे है और अब तक नहीं निकली है नई गाड़ी लेके। लगता है कहीं फंस गई होगी, लेकिन अब मैं उसको नहीं छोड़ने वाली हूँ। फाइनली Face To Face हो गया है। ओ वाह क्या बात है, मैंने एकदम ज़ोर से उसको मारा है। और गाइस वाकई में दिखने में ये तो मुझे मगरमच्छ ही लग रहा है। और येलो कलर का मगरमच्छ अब ग्रीन कलर के ट्रक को खा जाएगा और जब तक गिरेगी नहीं मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। और फाइनली मैंने इसको गिरा दिया है। नहीं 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 नहीं, अगर हम किसी को गिराते हैं तो खुद भी गिर जाते हैं। क्या बात है, क्या क्या कहावत है लिखने वाले ने लिखी है। और ये मेरा मगरमच्छ कहीं जाकर टकरा गया था, फिर से मेरे सामने आ गई है। नहीं, ओप्स गलत हो गया है सीन, क्योंकि नुब निकल गई है और मेरा मगरमच्छ ट्रक अब मैं आगे लेकर जा रही हूँ और वो पीछे से लेकर आने वाली है। और उसके बाद से सारी गाड़ियाँ ग्रीन आने वाली है। अब तो वो रियल में मगरमच्छ बनने वाली है। ये ट्रक की जो शेप है ना <laughs> वो ग्रीन जब हो जाएगी तो सेम मगरमच्छ लगेगी। तो फटाफट से हम भाग लेते हैं क्योंकि पीछे से वो टक्कर मारने वाली है और मैं उसको पीछे से देख रही हूँ कितनी दूर है वो। और अब हमारे पास छोटी गाड़ी नहीं आनी चाहिए थी, छोटी गाड़ी आ गई है। और अब वो हमारा क्या करेगी, भरता बनाने वाली है। जल्दी से निकल जाते हैं और बिल्कुल सेफली निकलने की कोशिश करेंगे पतली गली से। और गाइस गिर गई है वो अपने मगरमच्छ को लेकर। क्या बैड सीन था उसके लिए। और मेरे पास ये क्या सीन था, अभी मैं गिरने वाली थी, फैंटम एज आ गया है। सीन बड़ा गलत था, गिरने वाली थी बट बच गई हूँ मैं। और अब वो मगरमच्छ को लेके जा रही हूँ, मैं उसे उछालने वाली हूँ फैंटम वेज के थ्रू। और गाइस अब देखो फैंटम वेज के अंदर कितनी पावर होती है, इतनी पावरफुल गाड़ियों को भी नोक के ज़रिए उछाल देता है। बहुत कमाल का ट्रक है, कसम से बहुत कमाल का ट्रक है। तो फाइनली अब मेरे पास एक छोटी सी गाड़ी आने वाली है और ये वाली गाड़ी है, बट ये बूस्ट अच्छा मारती है और बूस्ट दे दे के मैं जा सकती हूँ। और साथ में बूस्ट, ओ नहीं नहीं नहीं, मुझे बूस्ट महंगा पड़ गया। नहीं नहीं नहीं, मैं मुझे उसके प्रेशर से ही इतना प्रेशर लगा, बूस्ट मैं दे चुकी थी। सामने से वो अपना मगरमच्छ लेकर आ गई और मैं डर के मारे मेरी गाड़ी गिर गई है। वेल, फटाफट से इसको डिलीवर करवाते हैं। वो हमें मारने की कोशिश कर रही थी लेकिन कोने पर टकरा गई है और अब हम बचते हुए बूस्ट मारते हुए आगे बढ़ रहे हैं और वो अपना मगरमच्छ डिलीवर कर चुकी है। तो अब वो फैंटम वेज लाने वाली है, तो खतरा हमारे लिए बढ़ने वाला है। और हमारे पास बग्गी आ गई है, क्या बात है। बग्गी और फैंटम वेज का नहीं, फैंटम वेज नहीं आया गाइस, उसके पास एक सड़ी भूसी सी गाड़ी आई थी, क्या बात है। लेकिन वो मुझसे बच के निकल गई, ऐसे कैसे हो सकता है। बग्गी और फैंटम वेज का जो मुकाबला है ना वो काफ़ी तगड़ा मुकाबला होता है, क्योंकि दोनों ही काफ़ी ज़्यादा खतरनाक गाड़ियाँ हैं। और अब उसके पास फैंटम वेज है। सीन देखेगा इस कितना खतरनाक है, दोनों गाड़ियाँ खतरनाक है। अब मैं उसको पीछे से उछालने वाली हूँ। उसने ग्रीन कलर चूज़ किया था गाड़ियों में, तो ट्रक भी उसको ग्रीन कलर का मिला है और मगरमच्छ भी उसे ग्रीन कलर का ही मिला था। मेरे पास बग्गी आ गई है, बट बग्गी का कलर थोड़ा डिफरेंट है। और फाइनली मेरे पास अनबैलेंस गाड़ी आ गई और उसके पास बग्गी नहीं, नहीं उसके पास बग्गी नहीं, उसके पास बूस्टर गाड़ी है। अभी तो वो बहुत पीछे चल रही है, तो मुझे इतनी टेंशन नहीं लेनी है क्योंकि अभी वो मुझसे बहुत पीछे है। बट जो अभी गाड़ी मेरे पास है ना, ये इस गाड़ी को नाम मैंने अनबैलेंस दिया है, बट इस ट्रैक के ऊपर काफ़ी अच्छे से चल रही है, तो काफ़ी मज़ेदार सीन है। और फाइनली मेरे पास जो गाड़ी चेंज हुई है, ये अम्ब्रेला वाली गाड़ी चेंज हुई है और उसके पास बग्गी है। वो मुझे मारने की कोशिश कर रही थी लेकिन उसकी बग्गी ठीक से स्पॉन नहीं हुई थी, तो वो मुझे मार नहीं सकी है। लेकिन अब अपनी बग्गी को लेकर वो काफ़ी तेज़ी से आगे निकल गई है और ये बहुत अच्छा किया उसने कि उसने हमें नहीं मारा। लेकिन अगर मैं उसकी जगह होती तो मैं उसे मारने में आसरा नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा जहर लगती रेस के दौरान। और रेस के अंदर कोई मजाक नहीं होता है। आपने देखा मैं उससे टकराई हूँ, वो पीछे की तरफ चली गई है और गोल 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 घूम के अब सीधा निकलने की कोशिश की है उसने। बट इट्स ओके, मुझे तो अपनी आ, इसको चेंज करनी है गाड़ी को, उसको जाने देते हैं। वो अनबैलेंस गाड़ी लो फिर से गिर गई थी वो, तो दोबारा से आई है वो स्पॉन होकर। और फाइनली हमारा ट्रक चेंज हो चुका है, अब मेरे पास बड़ी गाड़ी है और उसके पास छोटी गाड़ी है, तो मैं काफ़ी तेज़ ले जाने की कोशिश कर रही हूँ। लेकिन उसके पास जो गाड़ी है ना गाइस, वो बहुत तेज़ स्पीड से चल रही है। वो मेरा जो ट्रक है ना वो इतना स्पीड से नहीं चल रहा है, वो गोल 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 घूम रही है। मुझे थोड़ी बहुत ना वो नुब के साथ साथ पागल भी लगती है। तो फाइनली फाइनली मेरे पास एक अजीबो गरीब सी गाड़ी आ गई, काफ़ी अच्छी गाड़ी है दिखने के हिसाब से, छोटी सी है लेकिन है बहुत अच्छी। तो लेकिन चल रही बहुत स्लो है, इतनी मज़ेदार स्पीड नहीं है इसकी। और वो काफ़ी दूर भाग चुकी है हमसे और फटाफट से गाड़ी चेंज करके लेकर आ रही है। मैं उसको पीछे पीछे भाग रही हूँ, जल्दी से आए। और ओके गाइस, उसके पास एकदम बड़ा ट्रक आया था और लेके नीचे गिर गई। और मेरे पास ये क्या आ गया है, खतरनाक ट्रक। ओ माय गॉड, इसको देखो गाइस, इसके अंदर तो सींग भी लगे हुए हैं। क्या मज़ेदार बड़ा ट्रक है और दोनों ही ट्रक हैं और ट्रक का ट्रक के साथ कॉम्बिनेशन अच्छा है, लेकिन वो आगे जा रही है। अगरचे वो भी मेरे पास होती, मैंने उसको ज़रूर एक खींच के मारना था, लेकिन काफ़ी तेज़ी के साथ वो अपना ट्रक ले गई है मेरे डर के मारे, क्योंकि उसको पता था मेरे पास जो ट्रक है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक ट्रक है। और गाइस येलो कलर की गाड़ियाँ काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं, बट ट्रैक भी येलो है, रेड होती तो और मज़ेदार सीन लगता। और उसने चूज़ की है ग्रीन कलर की गाड़ी आई है अब इसके पास। और फाइनली मेरे पास दूसरी गाड़ी आ गई है जो कि बूस्टर वाली गाड़ी है, और एक बार फिर से आ गई है ये। और अब मैं उसे बूस्ट मार मार कर उस तक पहुंच जाऊंगी, लेकिन वो काफ़ी तेज़ी से आगे निकल गई है। ये बहुत कमाल का सीन किया। ओ माय गॉड गाइस, हवा में ही उसको ट्रक मिल गया था। और मेरे पास आ गई है बग्गी, उसके पास ट्रक है। क्या बात है, ट्रक भी बहुत खतरनाक वाला है। तो बग्गी से मैं सीन करने वाली हूँ, क्योंकि टेस्ट करके देखते हैं कि इस ट्रक के साथ क्या सीन करती है बग्गी और कितने प्रेशर से इसको उछालती है। क्या बात है गाइस, क्या बात है, क्या बात है। ट्रक बहुत हैवी है, गिर गया, लेकिन गिर गया, मुझे लगा बैलेंस हो जाएगा, बट गिर चुका है। लेकिन था वो बहुत हैवी ट्रक और बग्गी ने उसको भी उछाल दिया है। बग्गी एक बहुत अच्छी गाड़ी है, बहुत ही कमाल की। और अब मेरे पास वही ट्रक आ चुका है जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले उसका गिराया है। क्या बात है, ट्रक को टर्न करने में इतना टाइम लग रहा है। ओ माय गॉड। तो वो भी आने वाली है, अपने इसी ट्रक को लाने वाली है। क्या बात है, दोनों का एक जैसा सामना और ये खतरनाक सीन है। अब देखते हैं किसमें कितना है दम। मोटी फुल फुल ताकत लगा रही है, फुल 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 जोश के साथ ताकत लगा रही है। और हम में भी बहुत ताकत है, हम उसको दिखा देंगे, हम भी किसी से कम नहीं है। क्या बात है। और मैं उसे प्रेशर से धकेल रही हूँ। गाइस ट्रक के दो हिस्से गिर चुके हैं, बहुत खतरनाक सीन है। और अब उसको मैंने कॉर्नर पे मैं ले आई हूँ, गिराने में काफ़ी आसानी होगी। अगर से उसका एक टायर भी गिर जाता है तो उसकी गाड़ी अनबैलेंस हो जाएगी और ये एक बैड सीन हो जाएगा उसके लिए। क्या बात है, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई तूफान आ गया और गाड़ियाँ यहीं रुक गई हो, गाड़ियाँ आगे नहीं बढ़ रही है। ओके, मैंने उसे फुल प्रेशर दिया है। उसने मुझे बोला कि मैं तुझे जाने देती हूँ, लेकिन मुझे उसकी किसी भी हेल्प की ज़रूरत नहीं है, मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। डर जाती है बेचारी को, मैं इतना थका देती हूँ, इतना थका देती हूँ। आप देख सकते हो कितना स्मोक फेंक रहा है उसका truck. Oh my god, oh my god. Okay तो गाइस फाइनली पतली गली से निकलने की कोशिश कर रही हूँ। और ट्रैक कितना आप देख लो पतला है, और इस इन दोनों ट्रक को इस ट्रैक पे से लेकर जाने की कोशिश करने चाह रही थी, लेकिन कोशिश में नाकाम लग रही हूँ। ओ फाइनली गाइस कोशिश पूरी हो गई है, दोनों ट्रक आराम से निकल गए। लाइक इतना बड़ा ट्रक तो है कि हैवी हैवी, लाइक इतना बड़ा ट्रैक तो है कि हैवी दो ट्रक आराम से निकल गए हैं। बट मैं उसके साथ पंगा करती हूँ और उसे जाने नहीं देती हूँ। तो काफ़ी स्लो चल रहा है, बहुत तेज़ नहीं चल रहा है। और ये हमारी गाड़ी चेंज हो चुकी है।
उसके पास कोई दूसरी गाड़ी आने वाली है और अभी तो वो उनसे बहुत ज़्यादा पीछे है और नौ मिनट गुजर चुके हैं। हम फर्स्ट पोजीशन पे बरकरार है और गाइस वो लेकर आई थी बूस्टर गाड़ी और अभी मुझे बीच में ही गाड़ी सीन कर चेंज करने के लिए सर्कल मिल गया था, मेरी गाड़ी बीच में ही चेंज हो गई है। क्या मज़ेदार सीन है। और ये रोंग वे बता रहा है, तो अब हमारी जो गाड़ियां हैं वो बीच में से ही चेंज होने वाले हैं। तो क्या बात है गाइस, क्या बात है। और येलो कलर का डॉट भी नज़र आ रहा है। मुझे उससे पंगे नहीं लेने हैं क्योंकि उसके पास बग्गी थी और बग्गी लेके वो ले जा चुकी है आराम और सुकून से। और मेरे पास सामने साइन आ गया है येलो कलर के डॉट का। क्या बात है, आधे से ही हम तो वापस आने लगे थे, लेकिन पूरा फाइनली गाइस फाइनली और आपकी दी फर्स्ट हो चुकी है। और अब देखते हैं नुब कितनी देर में इसको कंप्लीट करने वाली है। ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा उसको, जस्ट थर्टी सेकेंड का टाइम मिलने वाला है। एक्सपेक्टेड किया है लेकिन अभी तक लोड हो रहा था। और फाइनली सत्रह सेकेंड बचे हैं और वो ख़तरनाक ट्रक लेकर आने वाली है। और आप देख सकते हो कितना ख़तरनाक ट्रक ला रही है और ये बहुत ज़्यादा स्लो स्लो चलता है, तो ऑलमोस्ट इसको भी डिलीवर कर दे तो उसके लिए बहुत बड़ी बात है। तो सेकंड पोजीशन तो आई थिंक नहीं आने वाली है, डी एन एफ तो उसका पक्का ही पक्का है, इसलिए मैं उसको नुब बोलती हूँ। गाइस फाइनली हम जीत चुके हैं। दस मिनट के अंदर अंदर हमने इस रेस को कंप्लीट कर लिया था। सोलह हज़ार तीन सौ पचास हमें डॉलर मिले हैं, जेपी पॉइंट पंद्रह और आरपी मिली हमें सत्रह सौ नब्बे। तो गाइस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं एक खतरनाक से विनिंग टोस के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Take care and bye bye.